पटना के कदम कुआ थाना शेत्र के राजेंदर नगर में एक सरकारी स्कूल में एक छात्र का शव मिलने से संसनी फैल गई है छात्र का शव खून से लगपत था वही मौके पर पहुंची पुलिस जांच में जुड़ गई है आज जब स्कूल खुलने के बाद सफाईकर में स्कूल की सफाईकर ने पहुंचा उसी दोरान उसने देखा कि प्रतम तले पर एक छात्र का शव खून से लगपत पड़ा है सब्सक्राइब करने के लिए उपर गया हम्राइब साफ करने के लिए उपर गये तो देखे के पर हुआ है उसके बाद ततकाल पूरी मामले की जानकारी स्कूल प्रवंद को दे दी गई है और मौके पर पहुंची पुलेश शव को बरामत कर पोस्ट मॉडम के लिए भेज दिया गया है फिलाल चात्र के बारे में कहा जा रहा है कि वो किसी स्कूल का दसवी का चात्र है यूवक की पहचान कर ली गई है और उसके परीजन को जानकारी दे दी गई है फिलाल घटना करम को देखते हुए यही लग रहा है कि चात्र की हत्या की गई है आखे न्यूस 24 के लिए पटना से बियोरेट पोर्ट